नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel history DKY में। आज हम बात कर रहे हैं आधुनिक भारत की एक शानदार पुस्तक Plassey से विभाजन तक और उसके बाद, जिसके लेखक श्री Shekhar bandhopadhya सर हैं। Plassey से विभाजन तक का यह दूसरा संस्करण है। यहाँ पे कंटेक्ट नंबर, ईमेल आईडी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके विषय सूची के। इसमें नौ अध्याय हैं। पहला अठारहवीं सदी का संक्रमण, भारत में ब्रिटिश साम्राज्य, आरंभिक भारतीय प्रत्युत्तर, सुधार और विद्रोह, रा-, भारतीय राष्ट्रवाद का उदय, आरंभिक राष्ट्रवाद, असंतोष और विरोध, गांधीवादी राजनीति का युग, भारतीय राष्ट्र के विभिन्न स्वर, विभाजन के साथ स्वतंत्रता, स्वतंत्रता और विभाजन के पश्चात। बुक्स में मैप भी दी, दिया हुआ है। मुगल साम्राज्य सात सौ सात आप पेज क्रमांक सात में देख सकते हैं। अठारहवीं सदी की क्षेत्रीय शक्तियाँ पेज नंबर तेईस में देख सकते हैं। भारत में ब्रिटिश अधिकार वाले क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन में पचास से इक्यावन में देख सकते, देख सकते हैं। और ब्रिटिश भारत और रजवाड़े उन्नीस सौ चार के आसपास एक सौ बीस से एक सौ इक्कीस, और भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में चार सौ अंठावन से चार सौ उनसठ, और भारत उन्नीस सौ छप्पन में पाँच सौ चार से पाँच सौ पाँच। दोस्तों हमें शुरुआत से ही यहाँ पे शब्दावली मिल जाता है, आप देख सकते हैं अजलाफ, अतराफ, अबाब, ये सारे शब्दावलियाँ जो बुक्स में दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। यह पुस्तक अठारहवीं सदी का संक्रमण से शुरू होता है। सब दिया हुआ मुगल साम्राज्य का पतन, अंग्रेजों का आगमन, यहाँ पे मैक्स वगैरह भी दिया हुआ है। यह पुस्तक आपको कहानी की तरह लगेगा। यह पुस्तक यूपीएससी ऑप्शनल के लिए सबसे अच्छी पुस्तक है, modern history के लिए, और एनटीए नेट के लिए भी यूजफुल है। कुछ टॉपिक इसमें एनटीए नेट की नहीं मिलती, लेकिन यूपीएससी के बहुत सारा मैटर इसमें पर्याप्त है। अठारहवीं सदी के क्षेत्रीय शक्तियाँ, भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का साम्राज्य, साम्राज्यवादी विचारधारा के बारे में काफ़ी कुछ दिया हुआ है इसमें। कलकत्ता मदरसा, एशियाटिक सोसाइटी और बंगाल, सत्रह चौरासी, संस्कृत कॉलेज बनारस का जन्म, ये सब टॉपिक इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। सांसद और साम्राज्य के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, जो कि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनते भी हैं और पूछ, पूछा जाता है यूपीएससी एग्जाम में, या एनटीए नेट के एग्जाम में भी। आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी अच्छी, अच्छी पुस्तक है।
अठारह सौ आठ में हाउस ऑफ कॉमन्स ने एक जाँच समिति बनाई जिसने अपनी रिपोर्ट अठारह सौ बारह में दी। इस बीच मुक्त व्यापार के समर्थक ब्रिटिश राजनीति पर हावी हो चुके थे और भारत में मुक्त प्रवेश की मांग कर रहे थे। उनका तर्क था कि उनसे भारत को पूंजी और कुशलताएँ मिलेगी और तथा उद्योगों की स्थापना और खेती में नई तकनीक के व्यवहार के कारण भारत में विकास और सुधार संभव होगा। मालगुजारी का दोहन दिया, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था भी यहाँ पे यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे रैयतवाड़ी बंदोबस्था, हर एक टॉपिक को इसमें कवर किया गया है। ये एक कहानी की तरह है जो कि बहुत अच्छी लेखन शैली का है। महालवारी व्यवस्था इसमें दिया हुआ है। ये ब्रिटिश भारत में राजवाड़े, इसमें आरंभिक भारतीय प्रतिष्ठा सुधार विद्रोह, सामाजिक सुधार क्या थे, धार्मिक सुधार क्या थे, कितने विद्रोह हुए थे, आदिवासी विद्रोह, जितने भी विद्रोह हुए हैं सब कुछ इस पुस्तक में समाहित कर दिया गया है। देख सकते हैं किसान और आदिवासी विद्रोह है दिया हुआ है। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह इसमें दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। अब भारतीय राष्ट्रवाद का उदय भी आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे अच्छी पुस्तक है। साथ ही आरंभिक राष्ट्रवाद, असंतोष और विरोध, नरमपंथी और गरमपंथी के बारे में भी इस पुस्तक में दिया हुआ है। यहाँ से एक इम्पोर्टेंट चैप्टर खुलता है, गांधीवादी राजनीति का युग। यहाँ पे गांधीवादी राजनीति, गांधी जी का भारत में प्रवेश हुआ, गांधी जी के आंदोलन, यहाँ पे भारतीय राष्ट्र के विभिन्न स्वर, मुसलमानों का अलगाव, हर एक नीति यहाँ पे टॉपिक दिया हुआ है। स्त्रियों की भागीदारी कैसी थी, स्त्रियों का आंदोलन में क्या भूमिका था, ये सारे कॉपी को कवर किया हुआ है और ये पुस्तक डिजर्व भी करती है, एक अच्छे लेखन शैली की है। यहाँ पर विभाजन के साथ स्वतंत्रता, विभाजन के बाद भारत छोड़ो आंदोलन, विभाजन के पहले जो होता है। यहाँ से दोस्तों आपका स्टार्ट होता है स्वतंत्रता और विभाजन के पश्चात भारत, भारत की दशा, नेहरूवादी युग, कांग्रेस की नीतियाँ, कांग्रेस के खत्म, कांग्रेस के पतन के कारण सभी कुछ इसमें इसके बाद दिया हुआ है। कांग्रेस की उपनिवेशवादी नीति, सॉरी दोस्तों उपनिवेशवादी नीति नहीं, कांग्रेस प्रणाली का पतन कैसा था, ये सभी टॉपिक को कवर किया गया है पुस्तक में। परिशिष्ट भी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं शॉर्टकट में यहाँ पे।
संदर्भिका पुस्तक से कौन किस पुस्तक से क्या मैटर लिया दिया गया लिया गया है, ये सारी चीज़ें इसमें पीछे लिखा हुआ है। हालांकि दोस्त ये दोस्तों ये बहुत ही अच्छी पुस्तक है, ज़रूर आप अध्ययन कीजिए पुस्तक को, आपको अच्छा लगे तो ज़रूर देखिएगा। यह पुस्तक यूपीएससी एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत अच्छी पुस्तक है, खासकर ऑप्शनल एग्ज़ाम के लिए हिस्ट्री हिस्ट्री के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत अच्छी पुस्तक रहेगी। और साथ में अगर आपको एन टी ए नेट की तैयारी करनी है तो उसमें कुछ टॉपिक इसमें आपको छूट रहे हैं, जैसे कांग्रेस का राष्ट्रीय आंदोलन, कांग्रेस का, का, का जन्म इसमें अच्छे से नहीं दिया हुआ है, गवर्नर जनरल के सुधार, ये सब कुछ टॉपिक इसमें नहीं है, लेकिन फिर भी यह पुस्तक बहुत अच्छी पुस्तक है। यूपीएससी ऑप्शनल के लिए एक बहुत अच्छी पुस्तक है, एक निबंधदायी पुस्तक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों।